बेटर Animation बनाने के लिए हम ड्राइवर ऐड कर सकते हैं। जिस तरह हम यहाँ पे आर्मेचर और डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट्स ऐड करते हैं, उसी तरह अगर हमें अपने Animation पे और बेटर कंट्रोल लाना है तो हमें ड्राइवर्स चाहिए। तो इस वीडियो में हम कैसे ड्राइवर्स ऐड करते हैं और उसका यूज़ कैसे करते हैं वो देखेंगे। सबसे पहले हमारे पास एक क्यूब ऑलरेडी ऑब्जेक्ट मोड में है। हम यहाँ पे बोन आर्मेचर डाल लेते हैं। आर्मेचर में सिंगल बोन, यहाँ पे हमने सिंगल बोन डाल दिया है। यहाँ पे हम रनिंग पर्सन है उस पर जाके उसका डेटा चेक करेंगे। उसमें व्यू पोर्ट डिस्प्ले में इन फ्रंट ला देंगे ताकि हमें आर्मेचर दिखाई दे। यहाँ पे आर्मेचर ऑलरेडी डाल दिया है। अभी जो हम शेप क्यूब को सिलेक्ट कर लेंगे और उसका ऑब्जेक्ट डेटा में जाएंगे। यहाँ पे जो उल्टा ट्रायंगल है प्रॉपर्टीज पैनल में, वहां पे जाएंगे। अभी हम इसमें शेप की ऐड करेंगे वन टू, मिनिमम आपको टू ऐड करनी पड़ेगी। यहाँ पे की पे हमने क्लिक कर लिया है और अभी हम टैब दबा के जाएंगे एडिट मोड में। अभी थ्री प्रेस करेंगे ताकि हम सीधा इसमें फेस मोड में आ जाए। तो हम अभी फेस मोड में है, टॉप का फेस सिलेक्ट करेंगे और एस प्रेस करके इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। एस प्रेस करेंगे और इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, बहुत ज्यादा नहीं पर थोड़ा सा। तो ये क्यूब अपना इस टाइप का हो गया। अभी हमने क्यूब तो बना लिया है और इसमें जो भी अपना था वो चेक कर लिया है। अभी इसको हम टैप प्रेस करके वापस से ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे तो अपना पूरा का पूरा जो हमने इसमें स्केलिंग किया था वो चला गया। एक्चुअली में वो चला नहीं गया है, वो हमें मिलेगा यहाँ पे शेप की में। वो शेप की के अंदर स्टोर हो गई। यहाँ पे वैल्यू है जिसमें जीरो है, अगर हम वन करेंगे तो ये जितना हमें वहां पे बड़ा किया था उतना हो जाएगा और इसको वापस से जीरो कर देंगे। अभी हम इसमें ड्राइवर ऐड करेंगे। तो ड्राइवर ऐड करने के लिए क्यूब को सिलेक्टेड रखेंगे, उसके बाद वैल्यू पे जाएंगे और वैल्यू पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करते ही ऐड ड्राइवर का ऑप्शन आ गया। हम चेक कर सकते हैं कंट्रोल डी ऐड ड्राइवर। तो ऐड ड्राइवर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही एक अलग से ऐसा ब्लैक कलर का मेनू खुल गया। उसमें हम शो इन ड्राइवर एडिटर में जाएंगे। उस तो शो इन ड्राइवर एडिटर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग क्लिक करते हैं यहाँ पे एक पूरा का पूरा ग्राफिकल मेनू खुल गया। अभी जो है ग्राफिकल मेनू ओपन हुआ है उसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे ताकि हम बाकी की चीजें भी आराम से देख पाए। यहाँ पे हमारे पास जितने भी ऑप्शन है वो पहले देख लेते हैं। पहले तो यहाँ पे अपने पास ऑब्जेक्ट का ऑप्शन है, तो ऑब्जेक्ट में क्लिक करेंगे तो अपने पास जितने भी ऑब्जेक्ट अभी सीन में है सारे के सारे दिखेंगे। हमें आर्मेचर लेना है, फिर नीचे बोन आएगा तो बोन में हम लोग बोन ही सिलेक्ट कर लेंगे। अभी टाइप है तो टाइप में अपने को क्या चाहिए, हमने चेंज किस में किया है, सिर्फ स्केल में किया है, तो हम स्केल ले लेंगे। स्केल आप कोई भी साइज की ले सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको पता ना हो कि आपने कौन सा स्केल दिया हुआ है तो आप एवरेज स्केल ले सकते हैं।
तो हमने एवरेज स्केल ले लिया। एवरेज स्केल लेते ही देखिए अपना क्यूब वापस से बड़ा हो गया। तो उसका टेंशन मत लीजिए। अभी यहाँ पे जो वार है वेरिएशन, वो वेरिएशन में जाके हम इसको माइनस वन कर देंगे। यहाँ पे प्लस था अभी, अभी हम उसको माइनस में कन्वर्ट कर देंगे। तो हमने वार माइनस वन ले लिया है। अभी हमारा जो ग्राफ एडिटर है उसमें हमने एडिट कर दिया है और हमने एक ड्राइवर ऑलरेडी ऐड कर दिया है। अभी यहाँ पे हम इस ग्राफ पे क्लिक कर सकते हैं, की पे क्लिक किया, उसके बाद ये ग्राफ पे क्लिक किया। तो अभी हम जाके अपना Animation चेक करेंगे। तो इसको क्लोज कर देंगे। यहाँ पे देखिए अपना जो व्हाइट था वो पूरा कलरफुल हो गया है और इसमें हम अगर वैल्यू कम डाउन करते हैं तो उसका इफेक्ट यहाँ पे आएगा। अभी यहाँ पे अपना आर्मेचर को सिलेक्ट करेंगे। आर्मेचर को सिलेक्ट करके पोज मोड में जाएंगे और पोज मोड में आर्मेचर को वापस सिलेक्ट करके एस प्रेस करेंगे। एस प्रेस करके इसको जैसे ही बड़ा करेंगे अपना क्यूब भी उसके मुताबिक बड़ा होगा उस प्रपोर्शन में। तो इससे बहुत ही बढ़िया कंट्रोल मिलता है, हम ये देख सकते हैं। पर हम छोटा करेंगे तो छोटा नहीं होगा क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू हमने यहाँ तक ही सेट की हुई है। बड़ा करेंगे तो बड़ा होगा। अभी इसको हम रिलीज करके वापस से ऑब्जेक्ट मोड में आते हैं। अभी हमारे पास क्यूब को सिलेक्ट करते ही यहाँ पे रेंज में है, तो रेंज में हमारे पास जो मिनिमम रेंज है उसको हम माइनस टू कर देते हैं या माइनस वन कर देते हैं। माइनस वन हमने की है रेंज, तो अभी हमारे पास जो जीरो रेंज थी उसकी जगह पे माइनस में चली गई। अभी यहाँ पे फिर से हम बोन को सिलेक्ट करेंगे और फिर से जाएंगे पोज मोड में। पोज मोड में मैं एस प्रेस करता हूँ, स्केल लेते हैं। स्केल लेके इसको बड़ा करेंगे तो ये बड़ा हो रहा है और जैसे इसको छोटा करेंगे छोटा भी हो रहा है। देखिए क्वीजिंग हो रहा है, मतलब बड़ा और छोटा दोनों हो रहा है। तो इससे इस ड्राइवर से बहुत ही बढ़िया कंट्रोल मिलता है, खास करके जब आपके पास ऐसे ऑब्जेक्ट हो जिसको आपको बड़े छोटे करने की जरूरत हो with the help of bone. तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा Animation वर्क कर रहा है, देखिए। तो इस तरह से हम कोई भी ड्राइवर डाल सकते हैं। थोड़ी प्रैक्टिस के बाद ये बहुत ही हैंडी हो जाएगा।